तो है गाइस कैसे आप से उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे good morning all of you welcome again to my channel मैं आज भी 7 बजी उठा हूं जो ऐसा की मैंने सिरी चलाई थी वैसे ही इसके बाद मैं प्रेस अगरा होगे कि ब्रेक्फास अगरा कर लेता हूं अपना और जो आज का मेरा ब्रेक्फास था कोई नहीं अब continue करते हैं मतलब रेगुलर नहीं मैं वीडियो बना पहूंगा थोड़ासा टाइम लगा करेगा मुझे ए वन वीडियो तो आई जागरेगी ठीक है and happy new year guys मैंने लास्ट वीडियो डाली थी वह मैंने private कर दी because इतना आपका प्यार धाना मैं उसे देग निभा और फिर मैं YouTube को कुट नहीं कर पाया पूरी तरह तो मैंने वह प्राइवेट कर दी वीडियो तो मैं कुट नहीं कर रहा हूं थोड़ासा लेट आया करेगी बस तो थोड़ासा अधिस कर लेना गाइस तो चलिए शुरू करते आज का व्लोग मैं स्टार्ट करने वाला हूं अपने टूडो लिस्ट से और फिर अपने टार्गेट स्पूरे करेंगे आईए अब बना लेते हैं अपने टूडो लिस्ट टूडो लिस्ट में जो मेरे आज के टार्गेट रहेंगे वह हैं इंग्लिस में वह कैब में 40 synonym 40 antonom 40 idiom और 41 और जो मैं सेरियल नंबर से मैं जह और में करने वाला हूं की दो किलास और लाश्ट में आज मेरा टार्गेट रहेगा करन्ट अफेर का दो घंटे किलास तो चलेगा इसी स्टार्ट करते हैं अज की स्टड़ी मैं सबसे पहले उठाते हूं अपनी वोकेबलेरी में मैंने आपको टार्गेट बता दिया तो इसमें मुझे टाइम लगा वाया तक तो अब बजगेए था बिकोज मैं जो स्टार्ट करीटे अफनी स्टड़ी को करीटी साधी आट बजे उसके बाद मैंने ब्रेकरस किया अधा पैथ में तो अब अपना जो नैक्स अरगेट है प्रोनावन का पूरा रवीजन करना है तो में 2-3 तरह बीच में उस पाइध दिया पर चाम गई तो पहले प्रोणाव करेंगे और इसके पार नेक्स दे तुनाम चेप्टर की प्रैक्टिस करेंगे तो आएए पहले नोट्स करते हैं मैंने नोट्स बनाये अलग से दुबारा भी मैंने एक बार नोट्स बना रखे देगे बड़ कुछ चीजे उसमें ऐसी थी कि जो मैंने नहीं लिखी दी जो पेड़ कोर्स में संगने जादा एक्ट्रा बढ़ाई है तो मैंना एक्ट्रा दो जो मेरा प्रोणाम चप्टर है वो भी कम्प्रीट हो गया है ओलमोस दो घंटे दस मिलाट में कम्प्रीट हुआ है विको इसमें बहुत कुछ है पढ़ने के लिए इसमें एडवर्बिल फ्रेज अजेक्टिवल फ्रेज इसमें थोड़ा थोड़ा बेसिक जो आगे के चैप्टर का है वो भी पढ़ा रखा है तो इसलिए यह चैप्टर करने में मुझे रिवाइस करने में भी काफी टाम लगे क्योंकि इसमें बहुत ज्याज़ाज़ प्लमों और वाइफाई चलेगा नहीं बिना लाइट के क्य बिकुज लाइट आजाएगी तो अपना मुख दे लेंगे फिर अपनी स्ट्ड़ी कर लेंगे तो नेक्स टार्गेट मेरा मुख होगा तो आए पहले लंच कर लेते हैं उसके बाद अपना नेक्स टार्गेट करेंगे लाइट आने के बादे पहले में हैंड वोस करके आता हूं तब अपना खाना खाए लिए यह है मेरा लंच यह गोभी की सब्जी और यह रोटी तो आएए अपना लंच पहले फिनिश कर लेते हैं और लाइट भी आ गई है तो लंच करने के बाद अपना मोख भी देंगे सो गाइज लंच कर लिया मैंने फिनिश टाइम हो गया बाराच पैन तालीस बारच एतालीस हो गया है तो फटावट से अपना लैप्टोप निगालते हैं और अपना मोग श्टार्ट करते हैं और उससे पहले में आपको कुछ दिखा दो यह है वोम बैग जो पहले वाला था तो यहां पर बैटने में काम आजाता है काफी थन लगती न यहां पर पैरवर बैटे तो यहां पर लैप रख लो तो थोड़ा से कम ठर लगती है तो इसलिए तो पहले इसके करम कर लेते हैं उसके बाद अपनी जो मोग है वो स्टार्ट करेंगे मैं लेप्टॉप निकालता हूं तब तक आईए को बाद है वो स्टार्ट करेंगे मदोर करेंगे में निकालता हैं । तो गाइज योगा मिराज का मौक 17 जुलाई 2023 शिफ्ट 4 का पेपर है तो आये स्टार्ट करते हैं इसको तो स्टार्ट करने से पहले मैं कैमरे को पीछे लेकर जाता हूं और अपना जो रिष्टर बगएर उसको उठाते हैं फिर स्टार्ट करते हैं इसको आईए तो गाइज यह मेरा आज का स्कॉर 140 प्लस 146.5 यही मेरा स्कॉर आ रहा है 140 141 142 140 139 इसी के अराउंड मेरा स्कॉर घूम रहा है तो मुझे लगता है जो मेरी मिस्टेक्स है वह है जमैट्री चैप्टर विकोज उसके कोशन मेरे से आज एक भी नहीं हुए है और हाइट के अप्टर का भी रिवाइस किया ही नहीं है और जो मेरी रैंक आई है वो 723 आई है 7000 रैंक अच्छी है बट क्या करें गाइस मुझे यहां से भी स्कॉर बढ़ाना है और यह नहीं है कि हम प्री प्री में नंबर लिया और मेंस में तो मेंस की तयार भी साथ साथ करनी बढ करें थे 14 के 14 ठीक है बिकोज मुझे चोदा आते थे तो मैंने आज मैंने बस मैंने अभी रूल अपना है गाइस एक भी तुक्का नहीं लगाना है जो चीज आती है वो अटेम्ट करनी है बस बाकी और कुछ भी नहीं करना है यहां पर मैंने 19 क्वेश्चन अटेम्ट करें थे इससमेंसे छारर कोष्चन जमेमार्टिक देए दो कोषन हीटन डिसेंस करें तो मैंने जो क्क्रेंट किया वый सिम्फिशन का थे तो मैंने वो अटेम्ट कियैं मैंसे जो मेरा इसकोर है उसमेंसे दो एक जारम 18 और Inglise में मैंने 19 मैंने 19 सपर अटेम्ट करें और 19 टीक है तो ये भी मेरा score काफी अच्छा है इंगलिस में जो मैं अमन वर्सी सर से पढ़ रहा हूँ ना तो उसका फाइदा वाके में नजर आरा है आच्छा वैच है क्योंकि और जो आज vocabulary के भी दो question सर के किलास से फजे हैं मुझे मैंने सर की class ली थी और 77 मैंने अटेम्ट किये थे मैं आपको दिखा था हूँ सारी चीज ये देखिए रिजिनिंग में मेरे दो गलत हो गए जी एस में मेरे सारे सही है मस ये question मैंने सारे एक line से यहां से मैंने अटेम्ट करें 4 उसके बाद सारे छोड़े विकोज एक भी निया आया उसके बाद मैंने तीन question यहां पे और फिर बाद में question थोड़ेजी थे तो इसलिए का इस पूरा paper देखिए देखिए ये ये question रहे जाए और मैंत में मेरे एक गलत है ये वाला दिखाता हूं आपको को ना गलत है मैत मेरा ये question गलत है इसमें algebra का इक course up था जो मैं पढ़ रहा था वो मुझे formula वो ये वाला याद नहीं आया जिसकी वेज़से ये गलत हुआया मैं confused था वैसी मुझे लगी रहा था कि ये गलत होगा और English में भी ठीक है सारी सो गाइज मोक मेंने complete कर लिया अपना टाइम हो गया दो तो मैं थोड़ासा दस परने मेट का ब्रेक लेता हूं उसके बाद हमने next target continue करेंगे और मैं थोड़ासा review भी कर लेता हूं जो जो question गलत हुए बागी मुझे पता है जो मैंने छोड़े है मुझे पता है क्योंकि मैं वही attempt कर रहा हूं जो मुझे आते हैं एक भी दुक्का नहीं मारना है मैं पहले क्या गलती करता था मैं आपको बताता हूं कि मैं negative तुक्का जादा मारता था इसा सबसे ज़्यादा करना गलत है because negative बहुत आपको पीछे ले जाईगी तो इसकोर कभी भी भी आएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा मुझे में कि आपको कौन से चैप्टर वीक है कौन सा नहीं तो उस बेस पे मैंने काम किया अपने उपर तो मैंने इसलिए जो मैं मेरा स्कोर है 110 110 के असपास मेरा स्कोर आता था तो अलब 30 नंबर का मैंने जंप लिया है पर मैंने उसके बाद महनत भी काफी करी है 10.91 का ब्रेक लेता हूँ उसके बाद अमना कंटीनू करीग So guys, मैं आप करने वाला हूँ Math में अपना next target Quadric equation की दो किलास Sun ने दो किलास करा हूँ तो दोनों आज खतम कर लेते हैं Quadric equation की जो किलास है वो भी खतम हो जाएगी तो उसके बाद उसकी practice भी कर लेंगे तो आईए start करते है So guys, आज इत्र संजन सर की Quadric equation की दोनों किलास मैंने complete कर लिये और टाइम मैं आपको दिखाता हूँ चार बज़के 20 मिनिट होगे almost तो दो घंटा 20 मिनिट लग गे मुझे विकोज जम सर कॉस्टन कराते हैं तो उससे पहले जो समझ में आ जाता टाइम से एक गंटे किलास थी दोनों वैसे तो वाट जो टाइम बीच-बीच में रोक के calculation करनी होते है उसमें जादा टाइम जाता है तो जिसके वैसे 20 मिनिट एक्सर लगे तो अब मैं 10 मिनिट का थोड़ा सा गैप लूगा गाईज और उसके बाद स्टार्ट करते है अपना नया मैं थोड़ा सा बाहर उठके थोड़ा सा टाह लूगा फिर उस बैठे बैठे मुझे बहुत जाड़ा टाइम हो गया है तो उसके बाद अपनी करन्ट अफेर का अपना जो लास्ट टार्गेट है जैन मन से दिसंबर मन का 2023 का पूरा करेंट करेंगे कि दो गंटे लेंगे कि धास तो ज्यादा लंबी होड़ा स्सक्राइब है उससे कम्प्लेट करूंस के लिए C सब्सक्राइब एर्धल गारल तो पहले मैं क cran vessel से बाद स्टार्ट करते हैं ये है वह लिसमेल लेने वालों यह ओल्मोस्ट पांच घंटे आठ मिनिट किये गाइज तो आज मैं सिर्फ दो घंटे कि लूँगा बाकी नेक्स डे मैं दो घंटे और फिर नेक्स डे गंटे में इसको तीन दिन में ख़तम कर देंगे तो यह पूरे साल की करेंड फेर तो आइए स्टार्ट करत करता हूं तो आइज जो मेरी दो घंटे कि रंटे फिर किलास है वह मैंने कंप्लीट कर लिए अच्छली बें दो घंटे साथ मिनिट मैंने किलास लिए और टाइम मैं आपको दिखाता हूं और है साधे च्छ हो गया तो जो मेरे सारे टार्गेट श हैं वह अपको दिखाता हूं इस अपने सारे टार्गेट कंप्लीट कर लिए तो अब मैं आज के लिए इतना ही रखता हूं मिलते हैं नेक्स लोग में Central तोड़ा से लेट आया करेगी वीडियो बट आया करेगी और आपको इतना सारा प्यार देखके ना सची में हैं जो थैंक्यू बाइबाइ